Well, in this video we are going to study the application part of Pascal's law. इस एग्जाम्पल हम दो एग्जाम्पल्स आपके साथ करेंगे। इसमें एनसीईआरटी ने आपको पास्कल लॉ को हम अप्लाई कैसे करते हैं थ्रू प्रॉब्लम्स उसको सिखाने का बहुत अच्छा प्रयास किया है। तो देखिए हमें आ, हम ट्राई करते हैं कि आपको किस तरीके से सिखाने के लिए कैसा सवाल बनाया है। एग्जाम्पल नंबर 10.5 ये आपको बहुत अच्छे तरीके से सिखाएगा। इसमें कहा गया कि आपके पास दो सिरिंजेस हैं और उनका जो क्रॉस सेक्शन है वो बिल्कुल डिफरेंट है। ये देखिए, ये आपके पास सिरिंज नंबर वन, ये सिरिंज नंबर टू, इसका क्रॉस सेक्शन एरिया बड़ा है और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम है। सो, ये कहा गया है इनको पानी से भरा हुआ है and they are connected tightly with the rubber tube. ये देखिए आप रबर ट्यूब के साथ इन दोनों सिरिंजेस को जोड़ा हुआ है। फिल्ड विद वाटर, पानी है इसके बीच में। Diameter of the smaller piston and the and the larger piston, जो छोटा पिस्टन है इसका जो डायमीटर है, the diameter of the smaller piston is, इसका जो डायमीटर है ये है आपके पास d is equal to one point zero centimetre. और जो डायमीटर ऑफ लार्जर पिस्टन है, यहाँ देखिए ये जो डायमीटर है, this diameter is D D two is equal, this is D one, this is D two is equal to three point zero centimetre, right. आपसे पूछा गया है कि फाइंड द, आपसे पूछा गया find the force exerted on the larger piston. इस पिस्टन पर फोर्स कितना लगेगा when the force exerted is 10 newton on the smaller piston. इस पिस्टन के ऊपर यदि आप 10 न्यूटन फोर्स लगाते हैं, यदि आप इसको अंदर के लिए अंदर साइड को यदि आप फोर्स एफ वन दस न्यूटन लगाते हैं तो ये पिस्टन जो है इसके ऊपर बाहर की ओर कितना फोर्स लगेगा, ये आपका सवाल है। Okay, so I hope that कि आपको जो सवाल है वो बहुत आसान लगा होगा। और दूसरा पूछा हुआ है, पार्ट टू भी पूछा हुआ है, इसकी हम थोड़ा बाद में बात करते हैं, हम पहले पार्ट के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। देखिए इसमें कहा गया कि आपके पास जो हम सोल्यूशन लिखते हैं पहले, ये आपके पास आ गया सोल्यूशन वाला पार्ट। इसमें जो आपके पास नोन पैरामीटर्स हैं उनको आप लिख लीजिए। Diameter D one of the smaller piston क्या हो जाएगा, दिस इज़ 1.0 सेंटीमीटर. तो इसके अकॉर्डिंग इसकी जो रेडियस हो जाएगी वो आ जाएगी one by two centimetre, right. तो इसको मीटर में आप कन्वर्ट कर लीजिए एसआई यूनिट में, वन बाई टू सेंटी का न्यूमेरिकल वैल्यू होता है टेन टू माइनस टू और ये मीटर रह जाएगी। और जो फोर्स एफ वन है, एफ वन जो फोर्स दिया हुआ है आपके पास वो है टेन न्यूटन, ये नोन पैरामीटर है। और जो दूसरे एंड के ऊपर आपके पास डायमीटर डी टू दिया हुआ है वो है थ्री पॉइंट ज़ीरो सेंटीमीटर और इसका जो रेडियस हो जाएगा implies that radius R two जो होगा इसका आधा हो जाएगा थ्री बाई टू, सेंटी का जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो टेन टू माइनस टू और ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, आपसे जो पूछा हुआ है वो पूछा है कि जो एफ टू है जो दूसरे बड़े पिस्टन के ऊपर कितना फोर्स आउटवर्ड डायरेक्शन में लगेगा।
तो हम जानते हैं, we know that, हम जानते हैं जो हमने टेक्स्ट में पढ़ रखा है कि ये जो फोर्स होगा एफ टू, ये होगा mechanical advantage A two upon A one की रेशो, और आप एफ वन कितना लगाते हैं, इस इक्वालिटी से आप इसको निकाल सकते हैं। तो जहाँ तक बात है एरिया की, तो एरिया ऑफ सर्कुलर पार्ट कितना हो जाएगा, cross sectional area of the circular part is pi r square हो जाएगा। तो एफ टू हमने निकालना है। आप देखिए यहाँ जो एफ टू होगा वो ए टू, ए टू क्या आ जाएगा, पाई और आर का स्क्वायर हो जाएगा। तो रेडियस हमारे पास क्या है, this is one by two into ten to power minus two का स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइड बाई यहाँ आ जाएगा ए वन, सॉरी ये आपके पास आ जाएगा, जो सेकेंड रेडियस है वो थ्री बाई टू है, तो इसको हम लिखते हैं it is three by two और cross ten to minus two metre का होल स्क्वायर आ जाएगा, और नीचे आपके पास आ जाएगा A one that is pi into one by two into ten to minus two metre का स्क्वायर, और आप फोर्स एफ वन जो लगा रहे हैं वो टेन न्यूटन है। अब आपको आगे एस आई यूनिट्स नहीं लिखने हैं आ, क्योंकि आ, सारे यदि एस आई यूनिट्स में है तो आंसर ऑटोमेटिकली आप इसको न्यूटन में लिख सकते हैं। तो यहाँ पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और आपके पास यहाँ बचेगा थ्री, ऊपर आपके पास आ जाएगा three by four cross ten to power minus four divide by this is one by it is nine by four, this is nine by four upon ten to power minus four upon one by four into ten to power minus four into ten newton हो जाएगा। ओके, सो यहाँ से आपके पास आ जाएगा nine by four, this is nine by four into four by one, ten to minus four से ten to minus four cancel, तो फोर से four cancel into ten newton, that is equal to ninety newton. तो आपको ये पता चल गया कि देखिए इसका hydraulic lift जो है उसका एप्लीकेशन कितना ज़बरदस्त है। आप सिर्फ दस न्यूटन फोर्स लगा रहे हैं तो वो दूसरा जो इफेक्ट है, जो इम्पैक्ट फोर्स है, वो नाइन्टी न्यूटन हो जाता है। So this is how interesting this problem is. और दूसरे पार्ट में आपसे ये पूछा हुआ है, इसको समझने के लिए हम अगले पेज पर चलते हैं। इस पार्ट में आपसे पूछा गया है, देखिए बी पार्ट में आपसे पूछा गया है, यदि आपका जो स्मॉलर पिस्टन है is pushed in through six centimetre. यदि जो स्मॉलर पिस्टन है उसको आप छः सेंटीमीटर अंदर की ओर यदि पुश करते हैं, यहाँ देखिए, यदि आप अपने स्मॉलर पिस्टन को यदि ये डिस्प्लेस करता है, अंदर को धक्का यहाँ तक आ जाता है, ये छः सेंटीमीटर अंदर चला आता है, तो आपका जो लार्जर पिस्टन है ये कितने दूर चला जाएगा। ये प्रॉब्लम है जो सेकेंड पार्ट आपको समझाने के लिए, how much does the larger piston will move. तो कहानी हमारी वही रहेगी, पर हमें ये कॉन्सेप्ट सीखना है बहुत अच्छे तरीके से। हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे, ये पार्ट बी हो गया। आप जानते हैं कि जो वाटर है ना, इसके भी अंदर पानी डाला हुआ है, वाटर इज परफेक्टली इनकम्प्रेसिबल. जो लिक्विड हैं वो इनकम्प्रेसिबल होते हैं, वो दबेगा नहीं। तो एक एंड से जब नीडल से जितना वॉल्यूम आगे जाएगा उतना ही जो वॉल्यूम ऑफ द फ्लूइड है वो बड़े पिस्टन की ओर आगे जाएगा। सो, हम ये कह सकते हैं कि volume covered by the movement of the smaller piston towards the towards the volume moved by the outward due to the larger piston will be same. So मैं ये कह सकता हूँ, so volume B one of smaller piston ये जितना होगा बी टू लार्जर पिस्टन, ये दोनों पिस्टन के जो वॉल्यूम्स होंगे वो बराबर होंगे, इनका मूवमेंट बराबर होगा। तो मैं बी वन को ऐसे ले सकता हूँ, आप वॉल्यूम को कैसे ले सकते हैं? आप देखिए वॉल्यूम का जो फार्मूला होता है ना, उसको हम एरिया इंटू लेंथ लिख सकते हैं। तो आप इसको लिखिए, स्मॉलर पिस्टन में ए cross section area A one है और लेंथ वो कवर करेगा एल वन, और बड़े पिस्टन का cross section area A two है और वो लेंथ कवर करेगा एल टू। इसमें आपसे एल टू पूछा हुआ है, ये एल टू कितना होगा, आउटवर्ड मूवमेंट ये है, इसको हमने निकालना है। बाकी हमने तो ऑलरेडी ए वन और ए टू तो ऑलरेडी निकाल रखे हैं। तो हमारे पास क्या होगा, एल टू जो अननोन है उसको आप एक साइड रखिए और ये आपके पास आ जाएगा A one upon A two into L one हो जाएगा। तो आप लिख दीजिए, आपके पास आ जाएगा, अब एल टू हमने निकालना है तो ए वन हो जाएगा आपके पास पाई और रेडियस आ जाएगा one by two cross ten to power minus two का स्क्वायर हो जाएगा, डिवाइडेड बाई ए टू में आ जाएगा pi same it is three by four cross ten to power minus two का स्क्वायर आ जाएगा। और जो लेंथ है आपके पास एल वन वो सिक्स सेंटीमीटर है, this is six point zero cross ten to power minus two, ये मीटर आ जाएगा। इसको लिखने का ज़रूरत नहीं, बाद में हम एस आई में इसका आंसर लिख देंगे। तो पाई के साथ पाई कैंसिल हो जाएगा, आपके पास आ जाएगा एल टू, तो ऊपर वाले पार्ट में आ जाएगा one by four cross ten to power minus four, नीचे आपके पास आ जाएगा नाइन बाई फोर, यहाँ टू है, This is nine by four cross ten to power minus four into six point zero cross ten to power minus two. So इसको आप आगे लिख सकते हैं, टेन टू माइनस फोर से ten to minus four direct cancel, यहाँ आपके पास आ जाएगा वन बाई फोर और इसको आप लिख सकते हैं four by nine into six point zero cross ten to minus two, right. और यहाँ से चार से चार कैंसिल हो जाएंगे, आपके पास बचेगा six by nine cross ten to minus two, तो तीन से चला जाएगा, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, this is point six seven nearly इतने सेंटीमीटर हो जाएगा। टेन टू माइनस टू को आप सेंटी लिख सकते हैं, so this is zero point six seven centimetre. तो इतना डिस्प्लेसमेंट उसका आउटपार्ट होगा। मतलब आप यहाँ से समझिए कि यदि आप इसको सिक्स सेंटीमीटर अंदर लेके जाते हैं तो देख लीजिए आपका जो लार्जर पिस्टन है वो मियरली ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर आगे खिसकेगा। So this is very interesting part of this problem. And now we will shift our discussions to another problem. इसमें आपको और अच्छे तरीके से सिखाने की कोशिश की गई है। तो this is example number ten point six. जो आपने टेक्स्ट पढ़ा है उसको समझने का और अप्लाई करने का बहुत अच्छा आपके पास मौका है। ये देखिए, सॉल्यूशन लिखते हैं हम सबसे पहले, सॉल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम। कहा गया है कि in a car lift compressed air exert the force. अब इसमें दो पिस्टन के बीच में हवा डाली गई है, आ, तो ये फोर्स एफ वन जो लगता है on the small piston having a radius of five centimetre. तो इसमें हम कह सकते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो कुछ इस तरीके का है। इसको आपको यहाँ से आप समझ सकते हैं कि यहाँ कहा गया कि in a car lift compressed air exert a force F one on the small piston having the radius. इसमें जो इस पार्ट की जो रेडियस है ना, ये वाला जो पार्ट है, इसकी जो ये रेडियस are है, तो इसको हम लिख देते हैं R one is equal to five point zero cross ten to minus two metre. और this pressure is transmitted to the second piston of the radius. इस पार्ट की जो रेडियस है, यहाँ से लेके यहाँ तक का ये सर्कुलर पार्ट है, ये जो are to है ये फिफ्टीन सेंटीमीटर है, fifteen cross ten to minus two metre. If mass of the car, ये जो कार आप यहाँ देख रहे हैं, ये देखिए कितने अच्छे तरीके से आपको प्रॉब्लम डिज़ाइन की गई है। इसका जो मास है वो तेरह सौ पचास किलोग्राम है, जो आपको समझाया उसी के ऊपर प्रॉब्लम बनाई है। तो जो वेट होगा वो कितना हो जाएगा, F is equal to M G हो जाएगा, एफ टू जो है। तो आप इसको लिख दीजिए, मास है तेरह सौ पचास और गुणा जी का वैल्यू आप अप्रॉक्सीमेटली टेन ले लीजिए, इतने न्यूटन हो जाएगा। आपको पूछा हुआ कि एफ वन कितना होगा, ये वाला पार्ट कितना होने वाला है। Okay, so what is the pressure necessary to accomplish this task. तो आपको ये भी देखना है कि इस पॉइंट के ऊपर आपको प्रेशर कितना लगाना है, ये आपकी प्रॉब्लम है। ओके, तो हम लिखते हैं कि हमारे पास जो नोन पैरामीटर है वो क्या-क्या है, जो दिया हुआ वो क्या-क्या है। सबसे पहले हमारे पास दिया हुआ है, अ, जो गिवन है आपके पास वो है, अ, radius, radius R one, R one is equal to this is, uh, five point zero centimetre. इसको मैं लिख सकता हूँ this is five point zero cross ten to power minus two metre. और जो दूसरा पार्ट दिया हुआ है, अ, रेडियस are to, वो है फिफ्टीन सेंटीमीटर। इसको मैं लिख सकता हूँ fifteen cross ten to power minus two metre. आगे है हमारे पास सिर्फ mass of the car lifted. तो आगे हमारे पास दिया हुआ है जो मास है, कार जो आपने उठानी है उसका जो मास है वो तेरह सौ पचास किलोग्राम है। ओके, तो इसका वेट कितना हो जाएगा, जिसको मैं एफ टू कह सकता हूँ, that is M into G, तो ये आ जाएगा तेरह सौ पचास kilogram into ten metre per second square. तो ये आपके पास आ जाएगा, अ, तेरह हज़ार पाँच सौ न्यूटन। इतना इसका जो है वो, अ, वेट बन जाएगा। और आपसे जो पूछा हुआ है कि इस एंड के ऊपर एक फोर्स कितना लगेगा और दूसरा पूछा हुआ है कि प्रेशर कितना लगेगा, तो ईजिली वो कैलकुलेट किया जा सकता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो हम यूज़ करेंगे सीधा formula by using the equation. आप सीधा इक्वेशन यूज़ करिए, अ, कि जो हमारे पास फोर्स होगा, हम जानते हैं कि जो एफ टू है is equal to A two upon A one, that is mechanical advantage into F one. But, uh, यहाँ इस केस में क्या है कि आपको तो एफ वन निकालना है, एफ वन को आप सेपरेट कर लीजिए और दूसरे पैरामीटर्स को परे ले जाइए। एफ वन आपको निकालना है तो यह आ जाएगा आपके पास A one upon A two into F two हो जाएगा। इसको आप फर्दर लिख सकते हैं, जो एफ वन है वो ए वन क्या हो जाएगा पाई, और आर वन का स्क्वायर कर दीजिए, ये आएगा five point zero cross ten to minus two का स्क्वायर अपॉन ए टू लिख दीजिए, ये हो जाएगा आपके पास पाई सेम, और this is fifteen cross ten to minus two इसका स्क्वायर, और एफ टू आपके पास कितना हो जाएगा, आ, ये आ जाएगा तेरह हज़ार पाँच सौ न्यूटन हो जाएगा, राइट।
सो अब आप इसको पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, कितना फोर्स आपको लगाना पड़ेगा उसको हम ज़रा देख लेते हैं। ये आपके पास आ जाएगा यहाँ 25 cross ten to power minus four बटा यहाँ आ जाएगा 225 cross ten to power minus four into तेरह हज़ार पाँच सौ, right. Ten to minus four से ten to minus four cancel हो जाएंगे और यहाँ से जो हमारे पास आ जाएगा काट के, हम्म, यहाँ नाइन आ जाएंगे और ये लगभग आपके पास आ जाएगा आप पंद्रह सौ न्यूटन, फिफ्टीन हंड्रेड न्यूटन ये सॉल्व करके आपके पास आ जाएगा। और इसको यदि आप चाहें तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं, दिस इज़ वन पॉइंट फाइव। आप डेसिमल को इतने पॉइंट इधर शिफ्ट कर रहे हैं तो इन्हें तो ये प्लस में पावर ऐड हो जाएगी, one point five cross ten to power three newton आप लिख सकते हैं। तो हमसे पूछा हुआ कि जो प्रेशर है वो कितना होगा, तो प्रेशर क्या होगा, प्रेशर का फार्मूला आप जानते हैं, जो पी वन पिस्टन, जो स्मॉलर क्रॉस सेक्शन एरिया वाला पिस्टन है, यहाँ प्रेशर कितना लगेगा, ये आपसे पूछा हुआ कि इस क्रॉस सेक्शन एरिया के ऊपर प्रेशर कितना लगेगा, ये पूछा है। तो pressure is the force into area, sorry force upon area, so this is F one upon A one. F one तो आपने निकाल लिया one point five cross ten to power three newton, और एरिया आपके पास ए वन क्या है, so this is pi into five point zero cross ten to power minus four का square. So this is P one is equal to one point five cross ten to power three newton upon three point one four cross twenty five cross ten to power minus eight हो जाएगा। और इसको आप ऊपर ले जाइए, ये आपके पास आ जाएगा one point five upon three point one four cross twenty five cross ten to power, ये हो जाएगा थ्री प्लस थ्री प्लस एट हो जाएगा, माइनस टू। यहाँ से तो फोर नहीं आएगा, यहाँ क्या कर दिया, यहाँ से टू है और यहाँ भी आपके पास फोर आएगा, माइनस फोर और प्लस यहाँ फोर है, टेन सेवन हो जाएगा। So this is equal to, this is one point five upon three point one four cross twenty five जो है वो आ जाएगा seventy eight point five cross ten to power seven. ये फर्दर इसको आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा zero point zero one nine cross ten to power seven. अब आप डेसिमल को टुवर्ड राइट शिफ्ट कर दीजिए तो यहाँ जो पावर है वो माइनस ऐड हो जाएगी, तो आपके पास आ जाएगा this is one point nine cross ten to power seven minus two.
तो इतने पास्कल हो जाएगा। So this is 1.9 cross ten power 5 pascal. So this is all about this problem, and this problem is very interesting, uh, to understand. So this is almost, uh, double the atmospheric pressure, इतना प्रेशर लगेगा। सो hydraulic, uh, मशीन की ये जो प्रॉब्लम है, जो hydraulic lift की फॉर्म में आपको दिखाई गई है, is so interesting to learn. I hope that you have enjoyed it. Thank you very much.